हेलो एवरिवान वेल्कम बैक तो माई चानल कैसे है आप सब तो आज हम करेंगे एक और डियाइवाई नेल पेंट के साथ तो हम सब ने नियॉन नेल पेंट तो देखी है राइट सो नियॉन लैमन कलर की जो नेल पेंट है वो हमेशा ही जो है बहुत ही सद्धर ट्रांसपेरे करनी है उससे क्या होता है कि जो आपका बेस है उसे एक कोड मिल जाता है तो उसके उपर क्या होता है जो नियॉन कलर है वो बहुत उठकर आता है और वो ट्रांस्पेरिंट नहीं लगता है तो यह बहुत ही सिंपल सा बढ़ बहुत ही अच्छा नियॉन नेल पेंट के लिए है तो जिसको भी यह वाली प्रॉब्लम आ रही है वह वाइट नेल पेंट बेस पे लगाकर उपर नियॉन कलर का यूज करेंगे तो बहुत अच्छा कलर आएगा और बिल्कुल ही एक अच्छी लुक निकल कर आएगी और बिल्कुल भी वह गंदा नहीं लगेगा तो येस और उसके बाद अब आव्वियस है हमने कोई नेल पेंट लगाई है तो चोटा मोटा डिजाइन तो करना बनता है ठीक है तो यहां पर जो फर्सली मैंने डिजाइन किया वो थोड़ा सा मुझे अच्छा नहीं लगा क्योंकि नीचे का जो नेल पेंट था वो ड्राय ह चुका था तो हमें दुबारा से उसको मुझे थोड़े डाक डॉट्स लेने पड़े तो बस उसके बाद हमारी नेल पेंट कंप्ली और बहुत ही सिंपली दो मिनट में लगने वाली नेल पेंट थी बट हां एक सिंपल सा है जरूर मैंने आपको बताया है तो आप प्लीज पतायेगा कि यह हाग आपको हेल्प कर रहा है यह नहीं वैसे तो बहुत इजी है बहुत अच्छा है और देखी किता अच्छा लग रहा है और यह बहुत ही अच्छी लुक आपको देगा तो फॉर आल दी गोल्स काइंड ली यूज इस एट और थैंक यू फो वाचिंग थैंक यद्धि तंक यू तंक यू तंक यू तंक यू उट्व को आपको प्राइट।